दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप iphone में डू नॉट डिस्टर्ब मोड में रिपीट कॉल्स को कैसे इनेबल या फिर disable मतलब ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं, ताकि जब आप डू नॉट डिस्टर्ब मोड में हो और कोई रिपीटेडली आपको कॉल करे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको आ जाएगी, आपको कॉल रिंग करेगी, ओके, फोन आपका रिंग करेगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जाना है iphone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा फोकस का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको एक ऑप्शन दिखाएगा डू नॉट डिस्टर्ब का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाएगा पीपल का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहां पर नीचे की साइड आपको अलाउ रिपीटेड कॉल्स का ऑप्शन दिखाएगा, यहां से आप इसको ऑन कर सकते हैं अगर बंद है, और अगर ऑन था आपको ऑफ करना है तो क्लिक कर देंगे, ये यहां पर बंद हो जाएगा। तो यहां से आप इसको ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।